नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube परिवार RS STUDYTRICK परिवार में। और जैसा कि आप थंबनेल में देख रहे हो, हम लेकर आए हैं गणित के पांच मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो बार बार प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे गए हैं और आगामी परीक्षाओं की दृष्टि से भी बेहद ही इम्पोर्टेंट साबित होने वाले हैं। इन सभी प्रश्नों को हम ट्रिक के माध्यम से कुछ ही सेकंडों में सोल्व कर लेंगे और ये सीरीज आपकी पार्ट वाइज कंटिन्यू चलती है, जिसके हम 11 पार्ट कंप्लीट कर चुके हैं और आगे भी ये कंटिन्यू चलेगी। तो रोज़ाना समय पर वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो की पल पल की अपडेट आप तक पहुंचती रहे। इसके साथ ही इन सभी वीडियो की पीडीएफ फाइल तथा अनेक प्रकार के नोट्स प्राप्त करने के लिए हमारे TELEGRAM चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। चलते आज के पहले क्वेश्चन की ओर। आज का पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिया गया है कि किसी व्यक्ति के वेतन में पहले 20% की वृद्धि की गई है, फिर उसमें 20% की कमी की गई है, उसके वेतन में परिवर्तन क्या होगा। ठीक है, तो आपको बताया कि जब बराबर ही कमी है और उतनी ही वृद्धि है या फिर उतना ही लाभ है जितनी ही हानि है, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, निश्चित रूप से हानि होगा, या फिर वेतन से संबंधित है तो निश्चित रूप से कमी ही होगी। और कितनी कमी होगी उसके लिए हमें क्या करना होगा, कितना दिया गया 20% की वृद्धि और 20% की कमी दी गई है, तो हमें करना होगा 20 गुणा 20 बट्टे क्या करना होगा, 100 का भाग देना होगा। 0 से 0, 0 से 0, दो दूने चार प्रतिशत की, और होगी क्या, निश्चित रूप से कमी ही होगी। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। यदि 10% की वृद्धि और 10% की कमी होती तो क्या होता, 10 गुणा दस बट्टे सौ, तो कितना होता, 1% की कमी। और यदि यहाँ पे 50 दिया हुआ होता तो हम कहते 50 गुणा पचास बट्टे सौ, तो कितनी होती, तो कमी होती आपकी 0 से 0, 0 से 0, 25% की कमी। परंतु जब बराबर ही वृद्धि दी गई है, बराबर ही कमी दी गई है, तो ऐसी स्थिति में निश्चित रूप से कमी ही होगी। ठीक है, और कितनी होगी उसके लिए आपको ट्रिक बता दी गई है, आप किसी भी प्रश्न को आसानी से सॉल्व कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, ए की आय का 35% बी की आय के 25% के बराबर है, दोनों की आय का अनुपात क्या है। बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है। किस प्रकार देखिए, ए की आय का 35% बी की आय के 25% के बराबर होगा, तो हम ये कह सकते हैं कि ए की आय कितनी है, 35 ए है, बराबर क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा 25 बी। ठीक है, इस बी का इधर पक्षांतरण करेंगे तो क्या हो जाएगा, ए बटे बी बराबर 25 अपने स्थान पर रहेगा और इस 35 का पक्षांतरण करेंगे तो हर में चला जाएगा 25 बटे पैंतीस। तो ए अनुपात बी कितना आ गया, 25 अनुपात 35, 5 के पहाड़े से ये कितनी बार कटेगा, 5 बार, और 35 कट जाएगा 7 बार, तो कितना आएगा 5 अनुपात 7, जो कि किस ऑप्शन में दिया गया, ऑप्शन बी में दिया गया, तो ऑप्शन बी इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, एक व्यक्ति एक वस्तु को 20 प्रतिशत लाभ पर बेचना चाहता था, लेकिन वास्तव में उसने इसे 20 प्रतिशत हानि पर चार सौ अस्सी रुपये में बेचा। लाभ प्राप्त करने के लिए उसको इस वस्तु को कितने मूल्य पर बेचना था? देखिए प्रश्न को समझने की कोशिश कीजिए, बहुत ही आसान प्रश्न है। किस प्रकार है आसान कि वह बोल रहा है कि 20 प्रतिशत लाभ पर बेचना चाहता था और 20 प्रतिशत हानि पर बेचता है। कितने रुपए में बेचता? चार सौ अस्सी रुपये में बेचता। तो ये चार सौ अस्सी कितने प्रतिशत हो गया? क्रय मूल्य हमेशा सौ प्रतिशत होता, आपको बार बार बताया गया है। तो बीस प्रतिशत हानि पर बेचेगा तो कितने में बेचेगा? अस्सी प्रतिशत में बेचेगा। तो ये हम कह सकते हैं चार सौ अस्सी कितना हो गया? अस्सी प्रतिशत हो गया। अब हमें निकालना क्या है? निकालना उसका बीस प्रतिशत लाभ है। क्रय मूल्य सौ प्रतिशत होगा और यदि बीस प्रतिशत लाभ पर बेचेगा तो कितने में बेचेगा? एक सौ बीस में बेचेगा। जीरो से जीरो काट लेंगे, चार के पहाड़े से ये तीन बार कट जाएगा, ये दो बार कट जाएगा। दो का भाग चार सौ अस्सी में कितनी बार जाएगा? दो सौ चालीस बार जाएगा। दो सौ चालीस को तीन से गुणा करवाना कितना होगा? चौबीस तीन बहत्तर, जीरो उतार दिया, सात सौ बीस रुपये में बेचना होगा उसे बीस प्रतिशत लाभ प्राप्त करने के लिए। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन, संतरे के मूल्य में यहाँ पे मिसप्रिंटिंग हुआ है, संतरों के मूल्य में होगा, संतरों के मूल्य में बीस प्रतिशत की कमी होने से एक व्यक्ति एक सौ बीस रुपये में तीस संतरे अधिक खरीद सकता है, तो संतरों का प्रारंभिक भाव प्रति संतरा कितना होगा? तो देखिए आपको बताया गया है कि जब किसी मूल्य में 20 प्रतिशत की कमी होगी तो खपत में कितनी वृद्धि करनी होगी, या 25 प्रतिशत की वृद्धि होगी तो खपत में कितनी कमी करनी होगी। यह तो आपको चीनी के भाव वाले क्वेश्चनों में बार बार बताया गया। तो मूल्य में 20 प्रतिशत की कमी हो रही है तो वृद्धि कितनी करनी पड़ेगी खपत में? 20 बट्टे क्या करना होगा, कितनी कमी हो रही है, 20 प्रतिशत की कमी हो रही है तो 100 में से 20 घटाएंगे तो 80 गुणा क्या करना होगा आपको, 100 से गुणा करना होगा। जीरो से जीरो, दो से एक बार, दो से चार बार और चार से सौ कितनी बार कटेगा, पच्चीस बार। तो पच्चीस प्रतिशत अधिक खरीदने होंगे या पच्चीस प्रतिशत की वृद्धि करनी होगी। और यह बोल रहा है कि एक सौ बीस में तीस संतरे अधिक खरीद सकता है, तो ये तीस संतरे क्या हो गए, पच्चीस प्रतिशत अधिक खरीद सकता है, ठीक है। तो ये तीस संतरे हो गए पच्चीस प्रतिशत। तो पहले कुल संतरे कितने थे, कुल संख्या हमेशा सौ प्रतिशत होती है, तो गुणा सौ, पच्चीस से सौ चार बार और तीस चौके एक सौ बीस। तो पहले वह एक सौ बीस रुपये में कितने संतरे खरीदता था, एक सौ बीस ही संतरे खरीदता था। तो एक संतरे का मूल्य कितना था, एक सौ बीस रुपये में एक सौ बीस संतरे खरीदता था, तो हम कह सकते हैं एक संतरे का मूल्य एक रुपये था। तो कौन सा ऑप्शन राइट होगा, ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पे।
नेक्स्ट क्वेश्चन, दस प्रतिशत, बीस प्रतिशत और चालीस प्रतिशत की छूट श्रृंखला कितनी एकल छूट के बराबर है? तो छूट दी गई है, इसे हम समतुल्य बट्टा भी कहते हैं। देखिए मान लो वस्तु का मूल्य सौ रुपये है, पहले दस प्रतिशत की छूट दी मतलब नब्बे प्रतिशत, फिर उसकी बीस प्रतिशत मतलब उसका अस्सी प्रतिशत, और फिर उसकी चालीस प्रतिशत मतलब उसका साठ प्रतिशत। जीरो से जीरो, जीरो से जीरो, जीरो से जीरो, एक और दो जीरो से दो जीरो, एक जीरो रह गया, दस रह गया, नौ अट्ठे बहत्तर, और बहत्तर को छः से गुणा करेंगे कितना हो जाएगा, छः दूने बारह, और कितना हो जाएगा सात छक्के बयालीस और एक तैंतालीस, चार सौ बत्तीस में भाग देंगे दस का कितना होगा, तैंतालीस दशमलव दो बचेगा हमारे पास, तैंतालीस दशमलव दो बचेगा ये सभी छूट देने के पश्चात। तो छूट कितनी हो गई, वस्तु का मूल्य था सौ, तो सौ में से तैंतालीस दशमलव दो घटाएंगे तो हमारे पास कितना बचेगा, छप्पन पॉइंट आठ। तो छप्पन पॉइंट आठ प्रतिशत की छूट के बराबर होंगे ये सभी। कौन से ऑप्शन में दिया गया छप्पन पॉइंट आठ है, ऑप्शन नंबर बी में दिया गया, तो ऑप्शन नंबर बी क्या होगा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। तो ये थे आज के वीडियो के पांच मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और आगे भी ये सीरीज आपकी कंटिन्यू चलती रहेगी। तो रोज़ाना समय पर वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो की पल पल की अपडेट आप तक पहुंचती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।